हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल agriunique पर। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Agronomy के लास्ट इकाई का, इकाई नौ का। जो भी स्टूडेंट्स चैनल पर पहली बार आए हैं और चैनल को विजिट करके पुराने वीडियो देख लेंगे और वीडियो पसंद आए तो उन्हें लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा, जिससे नए नए वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप सभी तक पहुंचते रहें। और साथ ही चैनल को शेयर कर दीजिएगा आप सभी लोग, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस चैनल से जुड़ सकें और ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका लाभ प्राप्त कर सकें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन इकाई नौ। इस यूनिट में हम पहले टॉपिक में चर्चा करेंगे फसलों में महत्वपूर्ण क्रियाएं कौन-कौन सी की जाती हैं उसके बारे में और कौन-कौन सी फसल में की जाती हैं इसके बारे में। तो पहली क्रिया क्या है? क्यूरिंग। यह मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, पहला है, आप इसे नोट डाउन करते चलिएगा। क्यूरिंग जो होती है यह तंबाकू, चाय एवं प्याज में किया जाता है। ज़्यादातर चाय के लिए पूछा जाता है और तंबाकू के लिए। नेक्स्ट है स्ट्रिपिंग। स्ट्रिपिंग क्या होती है? जूट में किया जाता है। नेक्स्ट है आपका नीपिंग। नीपिंग क्रिया जो होती है यह चना एवं कपास में किया जाता है। यानी नीपिंग मीन्स होती है जैसे खुटाई करते हैं, ऊपरी भाग क्या करते हैं निकाल लेते हैं, जिससे नई नई शाखाएं निकलती हैं, जिसे हम नीपिंग कहते हैं। नेक्स्ट है प्रॉपिंग। प्रॉपिंग जो है केले में किया जाता है। केले में जब फल लग जाता है तब हम उसे क्या करते हैं, लकड़ी या बांस वगैरह की सहायता देते हैं, जिसे हम प्रॉपिंग कहते हैं। नेक्स्ट है ट्रेसिंग। ट्रेसिंग गन्ने में किया जाता है, ट्रेसिंग। और नेक्स्ट क्रिया, बस आपका क्रिया इतनी ही है। यहाँ से आपका क्यूरिंग, स्ट्रिपिंग, नीपिंग, प्रॉपिंग, ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। ट्रेसिंग बहुत कम पूछा जाता है, लेकिन क्यूरिंग सबसे ज़्यादा पूछा जाता है। नेक्स्ट है फसलों में पाए जाने वाले विषाक्त पदार्थ कौन-कौन से होते हैं? तो गोसीपाल इसमें पहला दिया हुआ है। गोसीपाल जो विषाक्त पदार्थ होता है वह किस फसल में पाया जाता है? कपास में पाया जाता है। नेक्स्ट है बोआ न्यूरोटॉक्सिन। यह कई बार क्वेश्चन बना हुआ है यहाँ से। यह लेथाइरस फसल में पाया जाता है। नेक्स्ट है इडूसिक अम्ल। इडूसिक अम्ल सरसों के तेल में पाया जाता है, जो एक विषाक्त पदार्थ है। नेक्स्ट है ग्लूकोसिनोलेट्स या आइसोथायोसाइनेट्स, यह सरसों के तेल में यह भी पाया जाता है। जितने हम अंडरलाइन करते चल रहे हैं सारे के सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप इसे नोट डाउन जरूर करते चलिएगा।
नेक्स्ट है गोइट्रोजन, यह सोयाबीन के तेल में पाया जाता है, यहाँ से भी क्वेश्चन बना हुआ है। सेपोनिन यह रिजका में पाया जाता है। अफ्लाटॉक्सिन यह मूंगफली में पाया जाता है, कई बार क्वेश्चन यहाँ से भी बना हुआ है। आप बरसात के समय में देखते होंगे मूंगफली में क्या हो जाता है, उसके दाने को निकालने पर जब दो दाल निकाल देते हैं तो दालों में देखते हैं आप हरे या काले रंग का कुछ कवकनुमा दिखाई देता है, जो अफ्लाटॉक्सिन जो है उसमें अफ्लाटॉक्सिन नामक एक विषाक्त पदार्थ होता है, जो खाने पर क्या लगता है, तीखा तीखा लगता है। नेक्स्ट है यसियन, यह भी कई बार परीक्षा में पूछा गया है। प्रूसिक अम्ल या धूरिन के नाम से भी इसे जानते हैं। यह ज्वार में पाया जाता है। ज़्यादातर यह जब छोटी अवस्था में होती है और बारिश नहीं हुई रहती है तब यह ज़्यादा मात्रा में इसमें बनता है। नेक्स्ट है नाइट्रेट, यह जई में पाया जाता है। ऑक्सलेट यह चौलाई में होता है। रेजिन्स आम में, सोलेसोडिन यह बैगन में और सेलेनिन यह आलू में पाया जाता है। यहाँ से भी कई बार क्वेश्चन बना हुआ है। नेक्स्ट है क्यूमेरिन, क्यूमेरिन यह स्वीट क्लोवर में पाया जाता है। नेक्स्ट है अल्फा टोमेटिन, सेपोनिन यह टमाटर में विषाक्त पदार्थ पाया जाता है। ये थे विषाक्त पदार्थ विभिन्न फसलों में। अगला टॉपिक है फसलों में तेल प्रतिशत, किस फसल में कितना तेल पाया जाता है। यहाँ से भी बहुत सारे क्वेश्चन आपके बहुत सारी परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं। तो पहला है नारियल, नारियल में कितना पाया जाता है, साठ प्रतिशत तेल पाया जाता है। तिल, तिल में छियालीस से बावन प्रतिशत तेल पाया जाता है और यह कई बार परीक्षा में पूछा भी जा चुका है। मूंगफली भी मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा, मूंगफली में पैंतालीस प्रतिशत तेल की मात्रा होती है। अरंडी में पैंतीस से अट्ठावन प्रतिशत और कुसुम में चौबीस से छत्तीस प्रतिशत होती है। तारा मीरा एवं सरसों में तैंतीस से उनतालीस प्रतिशत की तेल की मात्रा होती है। यह भी कई बार परीक्षा में पूछा जा चुका है। नेक्स्ट सोयाबीन, यह भी मोस्ट इंपॉर्टेंट के रूप में है, इसमें बीस प्रतिशत तेल की मात्रा पाई जाती है। चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। नेक्स्ट टॉपिक है अनाज वाली फसलों में प्रोटीन की मात्रा। तो प्रोटीन की मात्रा किस फसल में कितना पाया जाता है इसकी चर्चा करेंगे हम। तो पहला है धान, धान में छः से सात प्रतिशत प्रोटीन होता है जो कि कई बार परीक्षा में पूछा जा चुका है। गेहूं भी आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसमें ग्यारह से बारह प्रतिशत प्रोटीन होता है और इस प्रोटीन को ग्लूटीन के नाम से जाना जाता है। यह भी कई बार परीक्षा में पूछा जा चुका है। नेक्स्ट है मक्का, मक्के में दस प्रतिशत प्रोटीन, ज्वार में दस से बारह प्रतिशत प्रोटीन, यहाँ से भी क्वेश्चन आपका बन चुका है। बाजरा है, बाजरे में ग्यारह से बारह प्रतिशत प्रोटीन और जौ में ग्यारह दशमलव पाँच प्रतिशत प्रोटीन पाया जाता है जो एल्ब्यूमिनॉइड्स के रूप में होती है। तो आप इसे जितना याद रख सकते हैं सब याद रखिएगा, क्योंकि इसमें किसी भी फसल का पूछा जा सकता है कभी भी, लेकिन जो हमने अंडरलाइन किया है उसे आप ज़रूर ध्यान में रखिएगा।
नेक्स्ट है, अब दलहनी वाली फसलों में हम देखेंगे तो दलहनी वाली फसलों में सबसे पहले चना है, तो चने में इक्कीस दशमलव एक प्रतिशत की क्या पाई जाती है, प्रोटीन पाई जाती है। नेक्स्ट है मसूर, मसूर में पच्चीस प्रतिशत, मटर में बाईस दशमलव पाँच प्रतिशत, अरहर में इक्कीस से पच्चीस प्रतिशत और मूंग में पच्चीस प्रतिशत और उड़द में चौबीस प्रतिशत प्रोटीन पाई जाती है। ये सारे के सारे आप याद जरूर रखिएगा या स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर नोट डाउन कर लीजिएगा। चलते हैं नेक्स्ट की तरफ। नेक्स्ट फसल है आपकी लोबिया। लोबिया भी एक क्या होती है, दलहनी फसल होती है, जिसे हम आमतौर पर बोड़े के नाम से जानते हैं। इसमें कितना पाया जाता है तो तेईस दशमलव चार प्रतिशत प्रोटीन पाया जाता है। वानस्पतिक मांस के रूप में भी जाना जाता है। नेक्स्ट है तिलहन में प्रोटीन की मात्रा। तिलहन में प्रोटीन की मात्रा हम देखेंगे तो सबसे पहले सोयाबीन है, तो सोयाबीन में बयालीस प्रतिशत प्रोटीन पाया जाता है। यह आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है और मूंगफली भी मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा, इसमें छब्बीस प्रतिशत प्रोटीन पाया जाता है। तिल में अठारह से बीस प्रतिशत और अलसी में छत्तीस प्रतिशत एवं कुसुम के केक में चालीस से पैंतालीस प्रतिशत तक प्रोटीन उपस्थित होता है। चलते हैं नेक्स्ट की तरफ। नेक्स्ट टॉपिक है आपका कुल के आधार पर फसल का वर्गीकरण। तो इसमें सबसे पहला कुल दिया है ग्रेमिनी। इसका नया नाम क्या है, पोएसी है। यह सबसे अधिक खेती की जाने वाली फसलों का परिवार है, यानी सबसे बड़ा कुल यही होता है जिसे घास परिवार के रूप में जाना जाता है। उदाहरण के रूप में अनाज वाली फसलें एवं नेपियर घास। अनाज वाली फसलें जैसे आपके गेहूं हुए, धान हुए, जौ हुआ, ये सारी फसलें किसमें आती हैं, अनाज वाली फसलों में आती हैं। और जो नेपियर घास होती है वो सारे ग्रेमिनी कुल में आते हैं। नेक्स्ट है लेग्यूमिनेसी या पेपिलियोनेसी। इसमें उदाहरण दिया है दालें, मूंगफली, सनई, बरसीम, रिजका, ढैंचा, मेथी आदि। यह लेग्यूमिनेसी कुल में आती हैं। वनस्पतिक रूप से क्या होती हैं, एक दूसरे के लगभग समान होती हैं। नेक्स्ट है सोलेनेसी। सोलेनेसी में बैगन, टमाटर, आलू, मिर्च, तंबाकू। इस तंबाकू को छोड़ करके लगभग आपके सारे जो बनते हैं भरते, भरते में जितने भी उपयोग होते हैं सामान, सभी के सभी किसमें आते हैं, सोलेनेसी में आते हैं। इस ट्रिक से आप इसे याद रख सकते हैं। नेक्स्ट है क्रूसीफेरी। क्रूसीफेरी में इसे ब्रेसिकेसी भी कहा जाता है। इसमें आते हैं सरसों, मूली, गोभी एवं फूल गोभी। नेक्स्ट की चर्चा करेंगे तो इसमें कुकुरबिटेसी है। कुकुरबिटेसी में आप लोग भी जानते होंगे, इसे कुष्मांड कुल के रूप में भी जाना जाता है। इसमें लौकी, ककड़ी, खीरा इत्यादि आते हैं। लगभग लगभग आपके जायद में जो सारी फसलें बोई जाती हैं उसे हम कुकुरबिटेसी के नाम से याद रख सकते हैं।
नेक्स्ट है मालवेसी। मालवेसी कुल में कपास एवं भिंडी आती है। नेक्स्ट है एस्टेरेसी या कंपोजिटी, इसमें सूरजमुखी, कुसुम और नाइजर आता है। ये जितने भी कुल दिए हैं आप इसे ज़रूर याद रखिएगा, क्योंकि इसमें से किसी भी को परीक्षा में पूछा जा सकता है। यह सारे के सारे इंपॉर्टेंट हैं। चिनेपोडिएसी, यह पालक और चुकंदर इसमें आते हैं स्कूल में। यूफोरबिएसी में अरंडी और टेपियोका आता है। नेक्स्ट है कन्वोलुलेसी शकरकंद, जिसे हम आमतौर पर गंजी के रूप में जानते हैं, यह इसमें आता है। नेक्स्ट है अम्बेलीफेरी, इसमें धनिया, जीरा, सौंफ और गाजर आते हैं, जिसके फूल क्या होते हैं, एक साथ गुच्छे में होते हैं, वे अम्बेलीफेरी में आते हैं। नेक्स्ट है एलिएसी, इसमें प्याज और लहसुन आते हैं, जिसका बल्ब बनता है। नेक्स्ट है जिंजर बेरेसी, इसमें अदरक एवं हल्दी आते हैं। नेक्स्ट इकाई की चर्चा करेंगे, इकाई दस। इस इकाई में फसल उत्पादन के बारे में हम सबसे पहले चर्चा करेंगे। तो फसल उत्पादन में पहला पॉइंट दिया है, अनाज की उत्पत्ति रोमन भाषा के सीरेज शब्द से हुई है, जिसका अर्थ अनाजों की देवी है। इसे आप याद जरूर रखिएगा। तो सीरियल की शब्द की उत्पत्ति कहाँ से हुई है? रोमन भाषा के सीरीज शब्द से हुई है, जिसका अर्थ क्या होता है? अनाजों की देवी। नेक्स्ट पॉइंट है, खाद्यान्न में अनाज एवं दालें सम्मिलित होती हैं। फूड ग्रेन में सीरियल्स और पल्सेस को शामिल किया जाता है। कभी-कभी यहाँ से भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, इसे भी आप नोट डाउन कर लीजिएगा। नेक्स्ट पॉइंट है, सबसे अधिक लिनोलिक अम्ल हृदय रोगियों के लिए उपयुक्त होता है, जो कुसुम में अठहत्तर दशमलव पाँच प्रतिशत व सूरजमुखी में अड़सठ प्रतिशत पाया जाता है। तो कुसुम का तेल होता है सबसे उपयुक्त हृदय रोगियों के लिए। यहाँ से भी कई बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है, इसे भी आप नोट डाउन कर लीजिएगा। नेक्स्ट पॉइंट है, सबसे अधिक लिनोलिक वसीय अम्ल अलसी के तेल में पाया जाता है, जो तेल में दुर्गंध पैदा करता है, अतः अलसी के तेल लंबे समय तक नहीं रखे जा सकते हैं। सबसे अधिक किसमें पाया जाता है? लिनोलिक वसीय अम्ल अलसी में पाया जाता है। यह जो है सबसे अधिक जो है उपयोगी होता है हृदय रोगियों के लिए, इसलिए इसका उपयोग ज़्यादा नहीं हो पाता है, क्योंकि इसमें क्या हो जाता है, इसे आप जल्द ज़्यादा समय तक स्टोर नहीं कर सकते हैं। इसलिए हम किसका सलाह दिया जाता है, सबसे ज़्यादा कुसुम के तेल का सलाह हृदय रोगियों के लिए दिया जाता है, क्योंकि वह स्टोर किया जा सकता है। नेक्स्ट है, विश्व में क्षेत्रफल एवं उत्पादन के आधार पर फसलों का क्रम क्या है? तो सबसे पहले गेहूं, गेहूं का उत्पादन पूरे विश्व में सबसे ज़्यादा होता है, यहाँ से भी क्वेश्चन बना हुआ है। सेकंड है आपका चावल और नेक्स्ट है मक्का। तो सबसे पहले पर आता है गेहूं, दूसरे पर चावल और तीसरे पर मक्का का उत्पादन सबसे ज़्यादा विश्व में किया जाता है।
नेक्स्ट है, भारत में क्षेत्रफल एवं उत्पादन के आधार पर फसलों का क्रम क्या है? तो सबसे ज़्यादा भारत में चावल उगाया जाता है। विश्व में क्या है? गेहूं है पहले नंबर पर और दूसरे नंबर पर चावल है, लेकिन भारत में चावल पहले नंबर पर और गेहूं दूसरे नंबर पर है। नेक्स्ट है ज्वार, उसके बाद है मक्का। यहाँ से भी क्वेश्चन कई बार परीक्षा में बने हुए हैं, इसे आप नोट डाउन कर लीजिएगा। नेक्स्ट पॉइंट है अनाज वाली फसलों के फल कैरियोप्सिस, दाल वाली फसलों के फल पोड एवं सरसों का फल सिलकुआ कहलाता है। यह भी आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसे आप नोट डाउन कर लीजिएगा। नेक्स्ट पॉइंट दिया है अनाजों में लाइसिन एवं एमिनो अम्ल की क्या होती है, कमी होती है, जबकि दालों में मेथियोनिन अम्ल की कमी पाई जाती है। ये दोनों के दोनों आपके इंपॉर्टेंट है और कई बार परीक्षा में बने हुए प्रश्न हैं। नेक्स्ट पॉइंट है भारत में दालों में चना सबसे महत्वपूर्ण फसल है। यह पॉइंट भी आपका परीक्षा में बना हुआ है प्रश्न। इसके बाद अरहर का स्थान आता है। नेक्स्ट पॉइंट है विश्व में सबसे अधिक खाया जाने वाला तेल सोयाबीन है। यह क्वेश्चन तो नहीं बना है, लेकिन फिर भी इंपॉर्टेंट के रूप में आप इसे याद रखिएगा। क्रॉप लॉजिंग क्या होती है? तो तेज हवा से फसल का गिरना क्रॉप लॉजिंग कहलाती है। यह भी क्वेश्चन बना हुआ है परीक्षा में। नेक्स्ट है वाटर लॉजिंग, यह मृदा में सभी रंध्रों में पानी भरने से संबंधित होता है। और क्रॉप लॉगिंग क्या होती है? पौधों की उर्वरता, नाइट्रोजन एवं वृद्धि के रिकॉर्ड से संबंधित होती है, इसे क्रॉप लॉजिंग कहते हैं। नेक्स्ट है सस्य संलेखन या क्रॉप लॉगिंग, इसके बारे में कुछ पॉइंट दिए हैं, इसकी चर्चा करेंगे। इसमें पहला पॉइंट जो दिया है, इसको सर्वप्रथम एच एफ क्लीमेंट ने दिया। सस्य संलेखन का सर्वप्रथम हवाई द्वीप के प्रयोग में प्रयोग गन्ने पर किया गया था। यहाँ से भी क्वेश्चन बना हुआ है। नेक्स्ट पॉइंट है, यह गन्ने में उर्वरक प्रयोग एवं फसल प्रगति का ग्राफिकल रिकॉर्ड होता है। तो आज के लिए इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप सभी साथियों को धन्यवाद।